Hello everyone, greetings from doctor Rashmi's homeopathy. Friends, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे प्लैटिना होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में। फ्रेंड, जो प्लैटिना होती है ये बनाई जाती है सबसे कॉस्टली मेटल यानी प्लेटिनम से। प्लेटिनम की ज्वेलरी, प्लेटिनम के बहुत सारे एडवर्टीजमेंट आप देख रहे होंगे, तो उसी से ये मेडिसिन बनाई जाती है, जो कि अगर हम पीरियोडिक टेबल की बात करें तो उसमें सबसे नीचे की लाइन में गोल्ड यानी ऑरम मेटालिकम के साथ ये जो प्लैटिनम होता है ये पाया जाता है पीरियोडिक टेबल में, और इससे जो मेडिसिन बनाई जाती है उसको बोलते हैं प्लेटिना। तो फ्रेंड, जो प्लेटिना होती है एक बहुत इंटरेस्टिंग homeopathic medicine है। आप लोगों को ये जो वीडियो मैं बना रही हूँ बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगेगा, क्योंकि इसके सिम्टम्स को बहुत ज़्यादा आप कोरिलेट कर सकते हैं। जैसे जैसे इसके एक एक सिम्टम के बारे में आपको एक्सप्लेन करूँगी, आपको ज़रूर कोई ना कोई पर्सन माइंड में आ जाएगा कि यस, इसके अंदर ये सिम्टम ज़रूर हैं। तो पूरी डिटेल में हम जानेंगे प्लैटिना homeopathic medicine के बारे में। तो चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, बात करते हैं प्लैटिना। तो प्लैटिना जो homeopathic medicine होती है इसको मोस्टली हम कॉन्स्टिट्यूशनल बेसिस पे देते हैं, मतलब सारे सिम्टम्स इसके साथ मैच करते हैं। स्पेशली माइंड सिम्टम्स में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मेडिसिन है। इसके अंदर एक चीज़ बहुत फ्रिक्वेंटली पाई जाती है, वो होता है सुपीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स। पर्सन को हमेशा लगता है कि वो सबसे सुपीरियर है और जितने भी लोग उसके आसपास हैं वो उससे काफ़ी ज़्यादा लोअर लेवल पे हैं, उसके लेवल पे कोई स्टैंड नहीं करता है। या यूँ कह सकते हैं जैसे कोई लेडी बॉस होती है, बहुत ज़्यादा एरोगेंट टाइप की होती है, बहुत ज़्यादा डोमिनेंट होती है, तो उस टाइप का जो करेक्टर होता है वो पाया जाता है प्लेटिना में। प्लेटिना जिन लोगों को सूट करती है वो मोस्टली हॉट पेशेंट होते हैं, गर्मी बहुत ज़्यादा बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं और गर्मी से इतने परेशान होकर के वो चहलकदमी हमेशा करते हुए पाए जाते हैं। अगेन एक फीचर आ जाता है बॉसी नेचर का। तो बात करते हैं प्लेटिना के थीम की। तो प्लेटिना के थीम में ऐसा होता है कि पेशेंट को, जो भी पर्सन होता है उसको ऐसा लगता है कि अगर वो थोड़ा सा डोमिनेट होकर के नहीं रहेगा तो उसको सब लोग कुछ समझेंगे नहीं, तो उसकी वैल्यू ख़त्म हो जाएगी और वो एग्जिस्ट नहीं करेगा। जैसे कि लाइकोपोडियम मेडिसिन में मैंने बताया था कि लाइकोपोडियम में भी उसको अपनी पावर को बढ़ाने का शौक रहता है। अगेन लाइकोपोडियम दी जा, दिया जाता है बॉसी नेचर के लोगों को, जो बॉस होते हैं बहुत ज़्यादा, बाहर से बहुत सख्त और अंदर से बहुत नरम होते हैं। तो उसी तरह का करेक्टर इसमें होता है कि पेशेंट को ऐसा लगता है कि अगर वो बहुत ज़्यादा लोगों को ओवर पावर नहीं करेगा, बहुत ज़्यादा सुपीरियॉरिटी नहीं दिखाएगा, तो उसको कोई कुछ समझेगा नहीं, उसकी वैल्यू ख़त्म हो जाएगी। तो यही करते करते ये पेशेंट जो है बहुत ज़्यादा ही चेंज हो जाता है, बहुत ज़्यादा एरोगेंट हो जाता है, बहुत ज़्यादा ईर्ष्यालु हो जाता है, जिलस इसको बोलते हैं, या किसी से भी उसको जो जो इमोशनल कांटेक्ट होता है वो नहीं होता है। ऐसे लोग किसी भी रिलेशन में काफ़ी लंबे समय तक नहीं रह पाते हैं और जल्दी जल्दी उनके फ्रेंड्स हो, फैमिली हो, तो वहाँ पर जल्दी जल्दी से भी उनको मनमुटाव देखा जाता है, कोई भी रिलेशन ज़्यादा लंबे समय तक चलता नहीं है। जो ऐसे लोग होते हैं इनको रोना भी बहुत जल्दी आता है और ये रोना इसीलिए आता है क्योंकि उनको इमोशनल सपोर्ट चाहिए होता है दूसरे से, लेकिन अगेन जब कोई उनको सपोर्ट देने के लिए आता है तो वो नहीं लेते हैं, जिसको कंटेम्पचुअस वर्ड बोला जाता है। तो कंटेम्पचुअस नेचर के होते हैं, मतलब किसी की हेल्प भी उनको बर्दाश्त नहीं होती है। ऐसा लगता है कि कोई उनको हेल्प करके उनको उनको अपने लेवल पर ले आएगा, तो किसी को हेल्प भी लेने को रेडी नहीं होते हैं। जो प्लेटिना जिन लोगों को सूट करती है ऐसे लोगों को मरने का भी बहुत डर होता है, लेकिन वो कई बार दूसरों को दिखाने के लिए वो एक्ट करते हैं कि वो मर जाएंगे या कुछ ऐसा कर लेंगे, जिसको हम हिस्टेरिकल नेचर से बोल सकते हैं। जैसे हिस्टीरिया में होता है कि जो होता नहीं है वैसा वो पेशेंट शो करता है, तो ऐसा ही इसमें भी होता है। तो प्लेटिना को अगेन हिस्टीरिया के केसेस में बहुत अच्छी तरह से यूज़ किया जाता है। इसके अलावा फ्रेंड जो प्लेटिना मेडिसिन होती है इसको बहुत तरह के पर्सनैलिटी डिसऑर्डर में दिया जाता है। स्पेशली एक तरह टाइप का जो पर्सनैलिटी डिसऑर्डर होता है जिसको क्लस्टर बी में माना जाता है, जिसको बोलते हैं नार्सिस्टिक। नार्सिस्टिक का मतलब हुआ आई एम द वन, मैं सबसे ऊपर हूँ, सब लोग मेरे नीचे हैं, सारी सोसाइटी में कोई मेरे लायक नहीं है, या इवन मैं इस वर्ल्ड के लायक नहीं हूँ, मैं सबसे अलग ही इंसान हूँ और कोई भी मेरे लेवल पे नहीं है। तो ये जो नेचर होता है एक पर्सनैलिटी डिसऑर्डर होता है जिसको नार्सिस्टिक बोलते हैं, तो इस तरह की फीलिंग होती है। तो अगर ऐसे ही सिम्टम्स मिलते हैं तो उसमें प्लेटिना एक सबसे इंपॉर्टेंट homeopathic medicine है। और एक इंटरेस्टिंग बात आपसे शेयर करना चाहूँगी कि अगर किसी को हम एज ए कोलीग्स अगर किसी को बोल देते थे कि आपको प्लेटिना के सिम्टम्स मिलते हैं तो उसका तो बिल्कुल हाल ही ख़राब हो जाता था, उसको लगता था कि इसने बैड कमेंट कर दिया। सो अगेन प्लेटिना एक ऐसी मेडिसिन है जिसको बहुत ज़्यादा एक रूड बिहेवियर, एक एरोगेंट लेडी, एक डोमिनेटिंग लेडी, एक ऐसी लेडी जिसको किसी के इमोशंस का ख्याल नहीं हो, तो ऐसे लोगों को ये मेडिसिन बहुत अच्छा सूट करती है। तो फ्रेंड्स और कुछ सिम्टम्स के बारे में बात करते हैं। जो प्लेटिना मेडिसिन होती है ये बहुत इंपॉर्टेंट मेडिसिन हो जाती है जहाँ पर सिम्टम्स धीरे धीरे से बढ़ते हों और धीरे धीरे से ख़त्म होते हों, चाहे वो हेड के सिम्टम हो, चाहे वो पेट की दिक्कत हो, चाहे वो मेंस्ट्रुअल प्रॉब्लम्स हो, तो हर प्रॉब्लम में जो परेशानी हो वो धीरे धीरे बढ़ेगी और धीरे धीरे ही कम होती है। एग्जैक्टली अपोजिट होता है, जैसे बेलाडोना में क्या होता है कि बेलाडोना में कोई भी पेन होता है एकदम से बढ़ता है और एकदम से कम हो जाता है, लेकिन इसमें हर प्रॉब्लम धीरे धीरे उठती है और धीरे धीरे कम होती है। तो और कुछ इंपॉर्टेंट सिम्टम्स के बारे में बात करते हैं। तो प्लेटिना एक इंपॉर्टेंट मेडिसिन होती है जहाँ पर सेक्सुअल स्फीयर बहुत ज़्यादा डोमिनेटिंग होता है। जो ऐसे पेशेंट होते हैं वो सेक्सुअल एडवांटेज लेने की कोशिश करते हैं, उनको ऐसा लगता है कि इसके बेसिस पे वो कुछ भी अचीव कर सकते हैं, ऐसे भी नेचर होता है। लेकिन साथ के साथ इसमें एक इंपॉर्टेंट कंडीशन होती है, वो होता है हाइपर सेंसिटिविटी।
इसमें जो फीमेल होती है उसको अपने जो ऑर्गन्स होते हैं बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं, जिसके कारण उसको एक कंडीशन फ्रिजिडिटी की प्रॉब्लम हो जाती है। तो फ्रिजिडिटी में क्या होता है कि जब पेशेंट कभी भी फिजिकली इंटीमेट होने की कोशिश करता है तो उसको एकदम से स्पाज्म हो जाता है, मसल सारी अकड़ जाती है, वह इवन कई बार वो बेहोश भी हो जाता है। ऐसी कंडीशन भी होती है प्लेटिना में। तो फ्रेंड्स कुछ और इंपॉर्टेंट सिम्टम्स के बारे में बात करते हैं। तो प्लेटिना को ना सिर्फ पर्सनैलिटी डिसऑर्डर्स में दिया जा सकता है, बल्कि कई बार इसको जो स्प्लिट पर्सनैलिटी होती है उसमें भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट मेडिसिन होती है। और फ्रेंड्स सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ प्लेटिना के बारे में ये जान लेते हैं कि किसी भी पेशेंट का इस तरह के सिम्टम्स में आने के पीछे रीज़न क्या होता है। तो रीज़न होता है कि जब जब भी वो कुछ अचीव करना चाहता हो तो उसको अचीव अगर नहीं कर पाया हो, मिसप्लेस्ड अगर एम्बिशंस रह गए हों, जिसको एक टर्म है, तो अगर ऐसी कंडीशंस होती है उसके कारण ही पेशेंट ऐसा होता है। तो उसके एम्बिशंस अगर पूरे नहीं हुए, लाइफ में जो कुछ उसने चाहा हो, हर बार मल्टीपल टाइम्स वो फेल हुआ हो, तो ऐसे पेशेंट इस तरह के सिम्टम्स में आ जाते हैं, ऐसे उनके अंदर सिम्टम्स पाए जाते हैं। मिसप्लेस्ड एम्बिशंस अगर होते हैं तो ऐसे केसेस में प्लेटिना बहुत इंपॉर्टेंट मेडिसिन होती है। इसमें जो हिस्टेरिकल सिम्टम मैंने बताया उसमें पेशेंट एक समय बहुत हैप्पी मूड में रहता है, दूसरे मिनट में ही वो बिल्कुल अलग हो जाता है, जिसको अगेन बोला जाता है बॉर्डर लाइन पर्सनैलिटी। तो अगर पेशेंट का नेचर अनप्रेडिक्टेबल है, कभी एक मिनट बिल्कुल नॉर्मल बिल्कुल हंसता खिलता हुआ दिखता है, दूसरे मिनट में बिल्कुल जैसे लगता है कि सारी दुनिया की परेशानी उसके पास ही आ गई है, तो बिल्कुल अलग से जो नेचर होते हैं वो भी प्लेटिना में पाए जाते हैं। तो border line personality, multiple personality, hysteria, narcissistic, बहुत तरह की पर्सनैलिटी डिसऑर्डर में this acts as a very good medicine. कुछ और सिम्टम्स के बारे में बात करते हैं। अगर हेड की कौन सी कंडीशन में आप इसको ले सकते हैं तो हेड में ले सकते हैं। अगर आपको ये प्रॉब्लम्स के कारण आपके पास कोई रिलेशन नहीं है, आपके पास कोई शेयर करने के लिए नहीं है, या आप किसी से कुछ शेयर नहीं करना चाहते हैं, गुस्सा बहुत आता है आपको और आपका जो एम्बिशन वो पूरा नहीं हुआ है, और इन सब कारण से अगर आपको बहुत सिर दर्द रहता हो और ये सिर दर्द गर्मी में बढ़ जाता हो, गर्म रूम में उसका सिर बहुत तेज़ दर्द होता हो, धीरे धीरे दर्द बढ़ता जाता हो और धीरे धीरे कम होता हो, तो ऐसे केसेस में हम हेडेक के कंप्लेंट्स में भी इसको दे सकते हैं। फ्रेंड्स जो प्लेटिना मेडिसिन है फीमेल की अगेन मेंस्ट्रुअल कंप्लेंट्स है उसमें भी काफ़ी अच्छा काम करती है। तो इसमें क्या होता है कि फ्लो बहुत ज़्यादा होता है, फ्लो बहुत ज़्यादा दिन तक भी चल सकता है और साथ में काफ़ी जल्दी आ जाता हो, तो ये सारी कंडीशन अगर देखने को मिलती है। साथ के साथ जो जो पीरियड का ब्लड होता है उसमें क्लॉट्स बहुत ज़्यादा आ जाते हों, तो मीनोरेजिया के साथ मेटोरेजिया, मेटोरेजिया मतलब बार बार हर पंद्रह दिन बीस दिन के बाद उसको पीरियड्स आ जाते हों, तो ऐसी कंडीशन में भी प्लेटिना एक बहुत अच्छी मेडिसिन है। इसके अलावा ये दिया जाता है कॉन्स्टिपेशन के केसेस में। तो कॉन्स्टिपेशन के केस में ये काफ़ी ज़्यादा सिमिलर हो जाती है एल्यूमिना से। जैसे एल्यूमिना में क्या होता है कि जो इंटेस्टाइन्स होती हैं बिल्कुल पैरालिटिक हो जाती हैं, बिल्कुल जैसे लगता है उनके अंदर जान नहीं है, वो कुछ काम नहीं कर सकती हैं। सेम यही कंडीशन होती है प्लेटिना में।
पेशेंट बार बार जाता है, बार बार स्ट्रेन करता है, बार बार स्टूल पास करने की कोशिश करता है, लेकिन स्टूल नहीं पास होता है। साथ के साथ जो अगर पास भी होता है तो एरियाज़ में वो चिपक जाता है। क्ले लाइक स्टूल की कंडीशन अगर होती है तो इसमें यह दिया जाता है। इसके अलावा अगर आप कहीं सफ़र करते हैं, कहीं अपनी जगह से दूसरी जगह जाते हैं, एक दिन के लिए, दो दिन के लिए, या किसी भी रिलेटिव के यहाँ जाते हैं और उसके दौरान आपको कॉन्स्टिपेशन होना ही होना होता है, तो ऐसे केसेस में भी बहुत अच्छा काम करती है। तो ट्रेवलर्स कॉन्स्टिपेशन के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट मेडिसिन होती है। इसके अलावा एक और सिम्टम के बारे में बात करते हैं, वो है निम्फोमेनिया। निम्फोमेनिया मतलब वायलेंट सेक्सुअल डिज़ायर। अगर सेक्सुअल डिज़ायर बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट है, चाहे वो लाइंग इन वुमेन हो, मतलब जिनकी अभी थोड़े टाइम पहले डिलीवरी हुई है, उनके अंदर सेक्सुअल डिज़ायर्स बहुत ज़्यादा हैं, या जो नॉन मैरिड फीमेल्स हैं, अनमैरिड फीमेल्स हैं, उनके अंदर अगर सेक्सुअल डिज़ायर्स बहुत ज़्यादा होते हैं, अनयूजुअल होते हैं, तो परवर्जन्स होते हैं, तो उन केसेस में भी प्लेटिना बहुत अच्छा काम करती है। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट कंडीशन जो इसमें देखने को मिलती है वो होता है एब्डोमिनल कॉलिक। एब्डोमिनल कॉलिक मतलब आपके घर में अगर कभी ऐसा पेंटर्स कॉलिक भी बोलते हैं कि अगर आपके घर में कभी पेंटिंग हो रही है, उसकी स्मेल आपको चढ़ गई, या आप पेंटर हैं और आप बार बार पेंट को यूज़ करते हैं, उसकी स्मेल आपको चढ़ गई, तो उसके कारण अगर आपको बहुत ज़्यादा पेन होता हो, जो कि आपके अम्बिलिकस से पीछे की तरफ जाता हो, ऐसा लगता है कोई खींच रहा हो आपके पेट को, आपकी जो मसल्स हैं उनको कोई खींच करके पीछे की तरफ लेके जा रहा हो, तो ऐसी कंडीशन में भी बहुत अच्छा काम करती है। तो प्लेटिना ओवर एंड ऑल बहुत इंपॉर्टेंट मेडिसिन है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है इस मेडिसिन को लेने से पहले आपको ये देखना है कि इसके मेंटल सिम्टम्स आपसे पूरी तरह से मैच होने चाहिए। और ये मेंटल सिम्टम्स सिर्फ चार पांच टिप्स पे हैं कि पेशेंट बिल्कुल इमोशनल लेस है और हर बात पे रोना उसको आ जाता है, लेकिन रोना किसी के सामने दिखाता नहीं है, वो बहुत ज़्यादा एक्टिंग करता है, वो हिस्टीरिकल पेशेंट है, डिसऑर्डर्स बहुत ज़्यादा हैं पर्सनैलिटी में, तो ये सारे सिम्टम्स अगर आपसे मैच होते हैं तब आप प्लेटिना ले सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि प्लेटिना को लेना कैसे है। तो फ्रेंड्स, प्लेटिना को अगर आप किसी मानसिक परेशानी के लिए ले रहे हैं, चाहे ओसीडी की प्रॉब्लम हो रही हो, चाहे आपको पर्सनैलिटी डिसऑर्डर्स की प्रॉब्लम हो रही हो, चाहे हिस्टीरिया की प्रॉब्लम हो रही हो, या जैसे मैंने बताया कि अगर किसी तरह की जो डोमिनेटिंग बहुत ज़्यादा नेचर है, ऐसे कंडीशंस में अगर आप इसको ले रहे हैं तो उसको आप हायर पोटेंसी में ले सकते हैं। और हायर पोटेंसी यानी 200 या 1M पोटेंसी में लेना है। और इसको भी बार बार आपको रिपीट नहीं करना है, एक बार लेने के बाद हफ्ते दस दिन तक आपको वेट करना है। अगर आप कॉन्स्टिपेशन के लिए ले रहे हैं, अगर आप हेडेक के लिए ले रहे हैं, या अगर मेंस्ट्रुअल प्रॉब्लम्स के लिए ले रहे हैं, मतलब फिजिकल प्रॉब्लम्स के लिए अगर आप ले रहे हैं इस मेडिसिन को, तो इसको आप थर्टी पोटेंसी में भी ले सकते हैं। और अगर आप इसको थर्टी पोटेंसी में ले रहे हैं तो दिन में दो तीन बार इसको रिपीट किया जा सकता है। तो फ्रेंड्स, ये सारी इन्फॉर्मेशन थी प्लेटिना homeopathic medicine के बारे में। आई होप कि जो भी इन्फॉर्मेशन मैंने इस टॉपिक पे आपसे शेयर किया आपको पसंद आई होगी। Wishing you very good health. Thanks for watching.